हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel mitra education hub में। आज हम लेके आए हैं आपके लिए SCIENCE के PREVIOUS QUESTIONS, ऐसे क्वेश्चंस जो परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। अगर आप भी अपनी तैयारी बेहतर तरीके से करना चाहते हैं तो आपके लिए क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप हमारी बाकी की क्लासेस देखना चाहते हैं जो ऑलरेडी करा चुके हैं, आप हमारी प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हम प्रत्येक वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सकें। दोस्तों आपको बता दें, SCIENCE का हर एक एग्जाम के अंदर काफ़ी अच्छा रोल होता है, वो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, वो चाहे राजस्थान पुलिस हो या राजस्थान पटवारी या DEHLI POLICE या एसएससी, आपके लिए सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। चलिए दोस्त शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास का पहला क्वेश्चन। यह रहा आपके, जी हाँ, ब्लड रक्त, जो ब्लड है वो रक्त कैंसर को आमतौर पर इस नाम से जाना जाता है, ल्यूकोडर्मा, ल्यूकेमिया, हीमोफीलिया या सिकल सेल एनीमिया। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा option number B, leukaemia. Next question देखते हैं, ये रहा आपके सामने, ल्यूकेमिया या रक्त कैंसर का जो लक्षण है इनमें से किसमें एक असामान्य वृद्धि है? लाल रक्त कोशिकाओं में, श्वेत रक्त कोशिकाओं में, या फिर रक्त पट्टिकाणु में, या फिर रक्त प्लाज्मा में। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, श्वेत रक्त कोशिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यह रहा आपके सामने कि भूजल पेय का बेहतर स्रोत है। जो भूजल होता है उसका जो पेयजल का बेहतर स्रोत है क्योंकि इसमें कम होता है मिट्टी, बैक्टीरिया, आर्सेनिक या शैवाल। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आर्सेनिक। इसमें जो भूमि का जल होता है उसमें आर्सेनिक की मात्रा कम होती है, इसलिए वो पीने के लिए बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यह रहा आपके सामने कि एक्सोबायोलॉजी एक विज्ञान है जिसका संबंध है लुप्त रूप रूपों के साथ, अन्य ग्रहों में जीवन के साथ, या बाह्य अंतरिक्ष में जीवन के साथ, या फिर समुद्र आवास में जीवन के साथ।
आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अन्य ग्रहों में जीवन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह रहा आपके सामने कि मर्मीलोजी, मर्मिकोलॉजी किसका अध्ययन है? कीट का या चींटियों का या क्रस्टेशियाई या फिर ऑर्थोपोडा। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा option number B. Next question देखते हैं। यह रहा आपके सामने कीट विज्ञान अध्ययन है पक्षियों का, कीटों का, जीवाश्मों का या फफूंद का। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कीट विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह रहा आपके सामने। त्वचा पर जो बाल हैं, त्वचा पर बाल मूलतः अधिचर्मी होते हैं या मूलतः कोशिकाओं, मृत कोशिकाओं से बने होते हैं। मूलतः अधिचर्मी होते हैं और जीवित कोशिकाओं से बने होते हैं या फिर चर्मी होते हैं और जीवित कोशिकाओं से बने होते हैं या फिर मूलतः चर्मी भी होते हैं और मृत कोशिकाओं से बने होते हैं। इसका राइट आंसर होगा option number D. Next question देखते हैं। ये रहा आपके सामने कि कैंसर के उपचार में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? फिजियोथेरेपी, कीमोथेरेपी, इलेक्ट्रोथेरेपी या साइकोथेरेपी। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा option number B, chemotherapy. Next question देखते हैं। यह रहा आपके सामने। श्वसन प्रक्रिया को चाहिए एक ऊष्मा या जल या ऑक्सीजन या सूर्य की रोशनी। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा option number C. Next question देखते हैं। यह रहा आपके सामने कि एमाइडो को किस अभिक्रिया द्वारा एन एमाइनो में बदल जा सकता है? पार्किन, क्लेजनन या हॉफमान या क्लीमेसन। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि टेमीफ्लू किसके लिए एक प्रमुख औषधि है? पक्षी फ्लू के लिए, कैंसर, एड्स या पोलियो। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पक्षी फ्लू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यह रहा आपके सामने कि आइडोफॉर्म, आइडोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? ज्वर रोधी में, पीड़ाहारी में, पूर्तिरोधी में या फिर संज्ञाहारी यानी कि निश्चेतक के रूप में। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पूर्ति रोधी में आयोडोफॉर्म का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि हमारे छोड़ी हुई सांस की हवा में जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसकी मात्रा लगभग कितनी होती है? चार परसेंट, आठ परसेंट, बारह परसेंट या सोलह परसेंट। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, चार परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि रेडियो सक्रिय स्ट्रोंशियम 90 के कारण कौन सा कैंसर हो जाता है? मस्तिष्क कैंसर या त्वचा कैंसर या फेफड़ा कैंसर या अस्थि कैंसर। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अस्थि कैंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने जीवित किसी जीवित देह के भीतर कोशिका या जो ऊतक की मृत्यु को कहते हैं, न्यूट्रोफिलिया, नेफ्रोसिस या नेक्रोसिस या नियोप्लेसिया। तो बता दें इसका राइट आंसर होगा nephrosis, option number B. Next question देखते हैं, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन कि किसी मृत प्राय व्यक्ति का जो गुर्दा लेने के लिए उसे किस स्थिति में होना चाहिए? केवल तंत्रिकीय प्रिकार्यों का अवसान, केवल हृदय प्रिकार्यों का अवसान, केवल श्वसन प्रिकार्यों का अवसान या फिर केवल गुर्दे के प्रिकार्यों का अवसान। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, केवल तंत्रिकीय प्रिकार्यों का अवसान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि मोलिब्डेनम अपर्याप्तता इसकी सक्रियता को प्रभावित करती है। नाइट्रोजिनेन दिए गए विकल्प में से सभी या नाइट्रेट रिडक्टेज या क्लोरेट रिडक्टेज। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि नवजात शिशु तीन माह तक की आयु के अध्ययन को कहते हैं। कोरोलॉजी, कॉन्कोलॉजी, नीमाटोलॉजी या नियोनेटोलॉजी। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा option number D, neonatology. Next question देखते हैं, यह रहा आपके सामने कि कार्बन पद चिन्ह किस प्रकार कम किए जा सकते हैं। ऑप्शन ए ये सभी, ऑप्शन बी सार्वजनिक परिवहन द्वारा कम करके, या फिर अपशिष्ट पदार्थ का पुनर्चक्रण करके, या ऊर्जा दक्ष उपकरणों का प्रयोग करके। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इन सभी की वजह से हम अपने कार्बन को एनवायरनमेंट से कम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि शहद की मक्खी का जो जो शहद बनाती है मधुमक्खी का जो विष होता है जो डंक के अंदर, वो कैसा होता है? अम्लीय, क्षारीय, नमकीन या प्रोटीन। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, वो डंक में अम्लीय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि अधिक ठंडे क्षेत्रों में रहने वाले जंतुओं का जो फर होता है, यानी कि जो उसके फर होता है, उनके किस काम आता है? वो उनकी जल से रक्षा करने काम आता है, या फिर वायु को फंसा कर उन्हें गर्म रखता है, या फिर शत्रुओं से उनकी रक्षा करता है, या फिर फर के कारण सुंदर दिखाई देते हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वायु को फंसाकर उन्हें गर्म रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यह नेक्स्ट क्वेश्चन कि नमक का भारी मात्रा में सेवन करने के बावजूद किस पशु को उच्च रक्तचाप नहीं होता है? भेड़, भैंस, बाघ या ऊंट। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ऊंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जीव के लिए बॉडी के कुल भार का या रसायन के ऊतक सांद्रण का 50% कम करने के लिए अपेक्षित समय को क्या कहते हैं? दहली सीमा काल, अर्धायु, अवशिष्ट अवधि या अर्धायु अवधि। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अर्धायु अवधि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह रहा आपके सामने कि 24 घंटों के भीतर दवा की एक खुराक या कई खुराक देने के अल्पकाल के भीतर होने वाले जो प्रतिकूल प्रभाव को क्या कहते हैं? पुरानी विषाक्तता, घोर विषाक्तता, एल डी पचास या एल सी पचास। तो इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, घोर विषाक्तता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि मधुमक्खी के जो पुंभ धूप होते हैं वो होते हैं जनन क्षम नर या जनन क्षम मादा, अनुर्वर नर या अनुर्वर मादा। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जनन क्षम नर। दोस्तों ये थे हमारी आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन था। आपको हमारी क्लास कैसी लगी, आपको हमारे क्वेश्चंस कैसे लगे, आप कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगी तो हमारे चैनल SCIENCE PREVIOUS QUESTIONS करें, लाइक करें और शेयर करें और अपनी तैयारी को और बेहतर करते रहें और लॉकडाउन का पालन करें, अपने घर रहें, सेफ रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, जब तक के लिए thank you so much, bye bye.